आज आस्था का दसवां जन्मदिन है। उसके पिताजी ने सबके लिए हलवा बनाया। वह अपने मित्रों के साथ अपना जन्मदिन मना रही है। मैं नौ साल की थी और अब एक और साल बाद मैं दस साल की हो गई। नौ और एक मिलकर दस होते हैं। उसने अपने जन्मदिन पर रिक्त स्थान दिए जलाए।
तो प्रणवी, मज़ा आया आस्था के बर्थडे में?
हाँ, बहुत मज़ा आया।
तो चलो देखते हैं उसके फ्रेंड्स उसके लिए क्या लाए थे। इस चित्र को देखकर बताओ कि उसकी फ्रेंड उसके लिए कितने मोतियों की माला लाई थी।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस।
और ये लड़का उसके लिए कितने लड्डू लाया था?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस।
बिल्कुल सही। क्या बाकी के चित्र हम अपने दोस्तों के लिए छोड़ दें?
जी हाँ।
अब वो हमें बताएँगे कि इसमें कितने रंग, केले और पत्तियाँ हैं। प्रणवी, मेरे पास आपके लिए एक खेल है, खेलना चाहोगी?
जी हाँ।
ये कितने मोतियों की माला है?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः।
बिल्कुल सही। और इसे दस मोतियों की माला बनाने के लिए हमें कितने और मोती चाहिए?
चार।
बहुत बढ़िया, तो बना दो इसे दस मोतियों की माला।
सात, आठ, नौ, दस।
ये बन गई दस मोतियों की माला। और इस माला में कितने मोती हैं?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात।
और इसे दस मोतियों की माला बनाने के लिए हमें कितने और मोती चाहिए?
तीन।
बहुत बढ़िया, तो बना दो इसे दस मोतियों की माला।
आठ, नौ, दस।
ये बन गई दस मोतियों की माला। अब बाकी दो माला के मोती कौन गिनेगा?
हमारे दोस्त।
अच्छा, इतना बता दो इस माला में कितने मोती हैं?
एक, दो, दो।
अब आप बताइए इस माला को दस मोतियों वाली माला बनाने के लिए कितने और मोती डालें हम? और इस वाली माला में कितने मोती हैं प्रणवी?
एक, दो, तीन, चार। चार।
अब हमारे दोस्त बताएँगे कि इसे दस मोती वाली माला बनाने के लिए हमें कितने और मोती चाहिए। प्रणवी, अब हम बटनों से दस का फ्रेम बनाएँगे।
पहले बताओ, इस फ्रेम में कितने बटन हैं?
एक, दो, तीन तीन।
इस फ्रेम में हमें कितने और बटन चाहिए ताकि ये दस बन जाए?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात सात।
बहुत बढ़िया, तो लगाओ इस पे सात बटन।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। बन गए दस।
अब बताओ, इस फ्रेम में कितने बटन हैं
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ छ।
और हमें कितने बटन चाहिए ताकि ये पूरे दस बन जाएं?
एक, दो, तीन, चार चार।
तो लगा दो चार बटन।
एक, दो, तीन, चार। बन गए दस।
बहुत बढ़िया। अब बाकी के दो फ्रेम कौन पूरे करेगा?
हमारे दोस्त।
बिल्कुल। प्रणवी, क्या तुम अब पाँच और दस के बारे में जानना चाहोगी?
जी हाँ।
पर उससे पहले हमें जोड़ों की संख्या के बारे में समझना होगा। तो शुरू करें। देखो, मेरे पास ये पेंसिल है। मैं इससे राजमा के दाने बांटूंगी और बटी हुई संख्या के हम जोड़े बनाएंगे। तो प्रणवी, बताओ पेंसिल के आगे कितने राजमा के दाने हैं और पेंसिल के पीछे?
एक। एक, दो, तीन, चार। एक और चार।
बहुत बढ़िया। अगर मैं पेंसिल यहाँ रख दूँ तो पेंसिल के आगे कितने दाने हैं और पीछे?
दो। एक, दो, तीन। दो और तीन।
बहुत ही बढ़िया। और यहाँ पे रखूँ तो?
तीन और दो।
बहुत बढ़िया, आप तो बहुत जल्दी सीख गई। और अगर पेंसिल यहाँ रखूं?
चार और एक।
अगर मैं पेंसिल यहाँ रख दूं तो?
पाँच और ज़ीरो।
बिल्कुल सही। तो आज हमने मोतियों की माला बनाई, बटनों से दस का फ्रेम भी बनाया और राजमा के साथ संख्या के जोड़े भी बनाए। तो अब हम करेंगे उंगलियों का जादू। प्रणवी, अगर मैं दो उंगली निकालूं तो आप कितनी उंगली निकालोगी ताकि पांच बन जाए?
तीन।
बिल्कुल सही। अगर मैं एक उंगली निकालूं तो आप कितनी उंगली निकालोगी ताकि पांच बन जाए?
चार।
बहुत अच्छे। अब हम उंगलियों की मदद से दस बनाएंगे। अगर मैं छह उंगली निकालूं तो आप कितनी उंगली निकालोगे?
चार।
बहुत ही बढ़िया। अगर मैं आठ उंगली निकालूं तो आप कितनी और उंगली निकालोगे?
दो।
प्रणवी, अगर मैं पांच उंगली निकालूं तो?
पाँच।
और ये बन गए दस।
दस।
अब ये वाला खेल हमारे मित्र भी खेल सकते हैं। तो चलो क्यों ना हम कार्ड से खेलें, यानी कि नंबर कार्ड से।
ज़रूर।
प्रणवी, हमने ज़ीरो से लेके दस तक सभी कार्डों को उल्टा रख दिया है। अब एक एक करके हम कार्ड उठाएँगे। पहले मैं एक कार्ड उठाऊँगी, फिर आप उठाना और देखते हैं आई हुई संख्या का जोड़ दस बनता है या नहीं। तो शुरू करें।
हाँ।
तो मैंने उठाया ये और मेरा आया दो। अब आपकी बारी।
मैंने उठाया आठ।
और ये कितना बन गया?
दो और आठ दस।
बिल्कुल सही। तो ये हो गए प्रणवी के कार्ड। अब अगला कार्ड उठाओ
मेरा आया दस।
और मेरा आया पांच। तो क्या ये दस बन गए? नहीं।
नहीं।
तो यानी इन कार्ड्स को हम वापस रख देंगे। अब मेरी बारी। मेरा आया छः। अब आप उठाओ
मेरा आया चार।
और ये बन गया दस।
दस।
और ये प्रणवी फिर से जीत गई। तो दोस्तों, ये खेल आप अपनी फैमिली के साथ और दोस्तों के साथ भी खेल सकते हैं। तब तक के लिए खेलते रहें, बढ़ते रहें और पढ़ते रहें। Bye bye.
Bye bye.